ये देख रहे हो आप, ये ये हमारा सीड और फर्टिलाइज़र जाने के पाइप हैं, ये हमारी फरो ओपनर है और ये उसमें होते हैं फ्लैल्स। ये मशीन ऐसी है जो कि PTO power operated you know साफ से चलती है और उससे ये फ्लैल्स होते हैं, वो जैसे ही यहाँ पे रेजिड्यू स्टक होता है, ये रिवर्स चलती है फॉरवर्ड के, तो जैसे ही होता है इसको स्टक करती है और बाद में सीड और फर्टिलाइजर को प्लेस कर देती है। और प्लेस करने के बाद में जो रेजिड्यू होता है वो फर्रो के ऊपर नहीं होता, जिससे कोई जर्मिनेशन में प्रॉब्लम नहीं आती। तो ये मशीन you know 10 से 12 टन में आराम से कोई प्रॉब्लम है, किसी भी क्रॉप में, किसी भी क्रॉप रेजिड्यू किसी भी प्रकार का, उसमें कोई समस्या नहीं है। जैसा कि हमने बात किया, ये मशीन पावर you know उससे चलती है और हम पावर की जब बात करते हैं तो ये हमारा पीटीओ टेक ऑफ है, ये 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 पीटीओ टेक ऑफ है, ये हमारा इसमें कनेक्ट हो जाता है जिससे कि हमारी पावर आती है। लेकिन इस हैप्पी सीड को चलाने के लिए सिंगल क्लच का ट्रैक्टर काम नहीं करेगा, इसके लिए डबल क्लच ट्रैक्टर चाहिए ही चाहिए, क्योंकि इसका जो आरपीएम है वो एडजस्टमेंट होता है, उसके लिए डबल क्लच चाहिए ही चाहिए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये पावर आने के बाद में ये हमारा गियर बॉक्स है इसका। ये गियर बॉक्स क्या करता है कि इसको हमारे को जितने आवश्यकता अनुसार, जैसे 400 से 500 के बीच में आरपीएम चाहिए होता है इसको चलाने के लिए, वो चाहिए होता है। अगर आरपीएम आपके ज़्यादा हो जाएंगे या कम हो जाएंगे तो या तो रेजिड्यू को काटेगा नहीं, अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो उसके लिए बहुत एनर्जी लगेगी, बहुत पावर ट्रैक्टर को चाहिए होगा। तो उसको एडजस्ट करने के लिए इसमें गियर होता है, वो इसको उसी यूनिफॉर्म फॉर्म में आगे पहुंचाता है 400 से 500 के बीच में। ये हमारा गियर बॉक्स है जो हमारे रोटर है इसमें एक, अगर आप देखोगे रोटर फ्लाइल्स हैं इसमें, ये रोटर फ्लाइल्स आपके घूमते हैं, ये रोटेट करते हैं, लेकिन forward to you know movement नहीं करते, against to you know tractor का फॉरवर्ड होता है उसके अगेंस्ट मूवमेंट करते हैं। तो ये ये ऐसे उल्टे का, काम करते हैं। अगर आगे काम करेंगे तो सारा रेजिड्यू आपके ऊपर आगे चला जाएगा, सेफ्टी मेजर्स में इश्यू रहता है, तो ये उल्टा चलता है। और बाकी की रोटरी मशीन है, टिलिंग मशीन है, वो फॉरवर्ड मूवमेंट के काम करते हैं, तो इसका रिवर्स काम करता है। इसके अलावा ये हमारा क्या है, ये हमारा ड्राइविंग व्हील है, इसको ड्राइविंग व्हील बोलते हैं। ड्राइविंग व्हील का काम क्या होता है, ये ड्राइविंग व्हील घूमता है जिससे कि सीड और फर्टिलाइजर का सीडरिंग सिस्टम है उसको पावर देता है, उसको पावर ट्रांसमिशन का इसका काम है। ये देखोगे इस पर चैन है और इसमें भी देखोगे आप डिफरेंट डिफरेंट गियर्स हैं यहाँ पे। अगर आपको उसकी स्पीड कम करनी है, ज़्यादा करनी है, तो आपका डिफरेंट डिफरेंट स्प्रोकेट है साइज़ के। अगर आपको स्पीड बढ़ानी है तो छोटा स्प्रोकेट लगा दीजिए, आपको स्पीड कम करनी है तो बड़ा लगा दीजिए, उसके अकॉर्डिंग टू इसकी सीड रेट।